तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में हमसे क्या पूछा गया है, which wave property determines loudness and B part में बोला गया है पिच। तो कौन सी wave property यहाँ पे लाउडनेस एंड पिच को क्या करती है, एक तरीके से डिस्क्राइब करती है। तो जो हमारा यहाँ पे लाउडनेस ऑफ साउंड है वो हमारे किस पे डिपेंड करती है, एम्पलीट्यूड ऑफ साउंड वेव्स पे डिपेंड करती है। तो आप यहाँ पे लिख सकते हो जो हमारा यहाँ पे लाउडनेस है वो हमारे यहाँ पे फुल्ली किस पे डिपेंड करता है, एम्पलीट्यूड पे डिपेंड करता है। किस पे डिपेंड करता है, एम्पलीट्यूड पे। तो अगर हमारे यहाँ पे एम्पलीट्यूड इंक्रीज होगा तो लाउडनेस इंक्रीज होगी और लाउडनेस इंक्रीज होगी तो एम्पलीट्यूड भी इंक्रीज होगा। एक तरह से ये हमारे यहाँ पे क्या है, एक दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि एम्पलीट्यूड होता क्या है। तो एम्पलीट्यूड जो होता है वो हमारे यहाँ पे मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होता है किसी भी वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट का उसके सेंट्रल पोजीशन से। तो मैं बता देता हूँ, जैसे कि ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये सेंट्रल पोजीशन है और ये हमारा जितना ऊपर तक जाएगा उतना ही हमारा यहाँ पे क्या होगा, एम्पलीट्यूड होगा। तो ये वाला जो पार्ट आपको दिख रहा है यही हमारा यहाँ पे क्या है, एम्पलीट्यूड है। मैं लिख देता हूँ, ये वाला पार्ट हमारा यहाँ पे क्या है, एम्पलीट्यूड है। तो ये हमारे यहाँ पे क्या है, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है, इसने यहाँ पे सबसे ज़्यादा दूरी तय कर रखी है। तो यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट है वो वाइब्रेट करेगा तो उसमें से हमारे यहाँ पे क्या होगी, वेव्स प्रोड्यूस होगी और उस वेव्स में यहाँ पे जो सबसे मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होगी वही हमारा यहाँ पे एम्पलीट्यूड होगा उसके सेंट्रल पोजीशन से। तो अगर यहाँ पे स्मॉल एम्पलीट्यूड प्रोड्यूस होगा तो जो साउंड होगी वो हमारे यहाँ पे क्या होगी, सॉफ्ट साउंड होगी, मतलब लेस साउंड होगी, काफ़ी कम सुनाई देगा। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, अगर हमारा यहाँ पे एम्पलीट्यूड स्मॉल हुआ, स्मॉल एम्पलीट्यूड, तो जो साउंड होगी वो हमारी यहाँ पे क्या होगी, काफ़ी कम होगी या कह सकते हैं सॉफ्ट साउंड सुनाई देगी। अगर वही हमारा जो एम्पलीट्यूड है वो हमारे यहाँ पे लार्ज एम्पलीट्यूड हुआ तो जो साउंड सुनाई देगी वो हमें यहाँ पे काफ़ी लाउड सुनाई देगी। क्या सुनाई देगी हमें यहाँ पे, काफ़ी साउंड सुनाई देगी। और जो यहाँ पे एम्पलीट्यूड की यूनिट होती है वो हमारी यहाँ पे क्या होती है, डेसिबल होती है। इसको यहाँ पे डीबी से डिनोट किया जाता है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ डेसिबल, ये हमारे यहाँ पे क्या है, ये डेसिबल है। तो जो हमारे यहाँ पे लाउडनेस है ये हमारी कौन सी wave property से मैच करता है, एम्पलीट्यूड ऑफ साउंड वेव से। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ पिच की। पिच में हमारा होता क्या है, जो साउंड्स होती है वो यहाँ पे क्या होती है, डिफरेंट होती है, बट जो लाउडनेस होती है वो हमारी यहाँ पे क्या होती है, सेम होती है। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ पिच में जो साउंड होती है वो हमारी यहाँ पे क्या होती है, डिफरेंट साउंड्स, मतलब एक तरह से डिफरेंट साउंड्स होगी सबकी, बट जो यहाँ पे लाउडनेस है वो हमारी यहाँ पे क्या है, सेम है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे डिफरेंस की बात करूँ तो हम यहाँ पे मैन एंड वुमेन में डिफरेंस बता सकते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, डिफरेंट साउंड्स होगी बट जो होगी सेम लाउडनेस होगी। क्या होगी यहाँ पे, सेम लाउडनेस। तो यहाँ पे जो डिफरेंट साउंड्स होंगी बट लाउडनेस जो होगी वो हमारी यहाँ पे क्या होगी, सेम होगी। अब जो हमारे यहाँ पे पिच ऑफ साउंड है किस पे डिपेंड करता है, फ्रीक्वेंसी ऑफ वाइब्रेशन पे। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, जो हमारे यहाँ पे पिच है वो हमारे किस पे डिपेंड करता है, फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है। ये एक दूसरे के हमारे यहाँ पे क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो अगर मैं यहाँ पे बोलूँ कि हमारे यहाँ पे लो फ्रीक्वेंसी है तो हमारी जो पिच होगी वो भी हमारी क्या होगी, लो होगी। अगर मैं यहाँ पे कहूँ हाई फ्रीक्वेंसी है तो जो पिच होगी वो भी हमारी यहाँ पे क्या होगी, हाई होगी।
और जो हमारे यहाँ पे पिच है वो किस पे डिपेंड करता है? श्रिलनेस पे डिपेंड करता है। किस पे डिपेंड करता है? श्रिलनेस पे। जितनी ज़्यादा यहाँ पे श्रिलनेस होगी उतनी हायर पिच होगी और उतनी हायर हमारी यहाँ पे क्या होगी? फ्रीक्वेंसी होगी। और जो हमारी फ्रीक्वेंसी की ऐसा यूनिट होती है वो हमारी यहाँ पे क्या होती है? हर्ट्ज होती है। या आप नॉर्मली यहाँ पे लिख सकते हो जो पिच ऑफ साउंड है वो कौन डिटरमाइन करता है? By the frequency of vibration. और जो भी आपको यहाँ पे लिखना है वो आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड दिख रहा होगा। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।